डॉक्टर, ऐसे अभी कॉल आए हैं, मैं आपसे ये भी समझना चाहूँगी कि क्या महिलाओं और पुरुषों की अगर तुलना करें तो ऐसा है कि घुटनों के दर्द से कोई एक ज़्यादा परेशान होता है?
बिल्कुल सही है। मैं जो पेशेंट ऑपरेट करता हूँ उसमें 70 टू 75% फीमेल्स होती है और 20 टू 25%, 25% तक मेल होते हैं।
हम्म।
तो पुरुषों को ये थोड़ा कम होता है, महिलाओं को ज़्यादा होता है। एक वजह ये भी है कि आम तौर से महिलाएं 10 साल सरेराश ज़्यादा जीती है पुरुषों से। सो एक कारण ये भी हो सकता है कि we are operating more females because larger portion of our patient are 60 plus.
हम्म। और भी कोई वजह है इसके पीछे? क्या क्या
बेसिकली इंडियन फीमेल्स क्वालिटेटिवली, मैंने पहले बताया ऐसा कि खाना उनका जो है is a very low protein diet, more of the carbohydrates they eat and supplements they don't take.
हम्म, ठीक है डॉक्टर, अगर कारण हो गए हैं, इसके बाद अगर हम इसके इलाज की बात करें तो किस तरह के इलाज मौजूद हैं? और घुटनों में दर्द के अलग अलग आप प्रकार भी बता रहे थे कि अलग अलग कारणों से अलग अलग वजहों से भी हो सकता है।
जो ऑस्टियोआर्थराइटिस है वो घुटना घिसने के कारण होता है, मतलब वेयर एंड टेयर बोलते हैं आमतौर से उसको। उसकी वो 95-98% तक वही कारण होता है घुटनों के प्रॉब्लम का। 2 टू 5% केसेस में अलग अलग प्रकार के इन्फ्लेमेटरी आर्थराइटिस होते हैं, उनका मेडिकल ट्रीटमेंट अगर ठीक से किया जाए तो सर्जरी लंबे टाइम तक अवॉइड कर सकते हैं। अभी जो ऑस्टियोआर्थराइटिस बात करते हैं, घुटने के आर्थराइटिस की बात करते हैं कि जो वेयर एंड टेयर की बात है, तो घुटनों का वेयर एंड टेयर इसलिए होता है, पहले तो मैंने बताया कि quality of bone, quality of food intake, उसके साथ साथ मानव जात एक ही प्राणी ऐसा है कि जो दो पाँव पे चलता है, बाकी आप हाथी भी ले लो तो चार पाँव पे चलता है, तो उसको घुटनों का आर्थराइटिस नहीं होता है। तो जब दो पाँव पे चलते हो, पूरे बॉडी का वजन घुटनों पे आता है, तो अपने जो ऑर्थोपेडिक प्रॉब्लम लार्जली जो है सर्वाइकल डिस्क, लंबर डिस्क, वो सब प्रॉब्लम because हम दो पाँव पे चलते हैं तो पूरा बॉडी वेट उसके पर आता है। अच्छा, घुटना दो लंबे बोन्स के बीच का जॉइंट है, तो it has to take 3 times body weight while going and climbing the stairs, मतलब उस, उसको काफ़ी झेलना पड़ता है। तो that is the one reason के घुटना जल्दी घिसता है।
हम्म। और जब हम कम उम्र के लोगों की बात कर रहे हैं डॉक्टर, तो कम उम्र में घुटनों के दर्द की क्या प्रॉब्लम हो सकती है? क्या वही जो खान पान की प्रॉब्लम है या और भी कोई वजह हो सकती है?
खान पान और न्यूट्रिशन से सिवाय के सिवाय ये जेनेटिक भी होता है, मतलब अगर मदर फादर को होता है तो वो मदर फादर या one of them having osteoarthritis, तो चांसेस यंगर एज में आने का बढ़ता है बच्चों में, एंड पर्टिकुलरली फीमेल में ज़्यादा बढ़ता है।
अच्छा। हम्म, तो उसके लिए वो अच्छा अच्छा, तो उसके लिए क्या पहले से जिनको पता है उनकी फैमिली में ही चलता आ रहा है वो कोई उपाय अपना सकते हैं क्या पहले से?
हाँ बिल्कुल, वो basically we have to correct the nutrition, we have to correct the nutrition, we have to ask patient to go for good corrective exercise, ask them to check the weight, and one has to wear softer shoe wear.
hmm hmm
अभी क्या है, सरफेस सब हार्ड हो गई तो whenever you are walking और डूइंग सम एक्टिविटी सब प्रेशर घुटने पे आता है।
हम्म हम्म
Now softer the shoe wear you wear, you are going to have lesser jerk on your knees. So you know these are all small things, but it really helps.
Hmm.